कहते हैं कि वक्त बदलते देर नहीं लग्टी फिल्मों की दुन्या में तो वक्त और तेजी से बदलता है वर्ष 2013 में शाहरोख खान की फिल्म चन्नाई एक्सप्रेस आट अगस्त को रिलीज हुई थी यानि 15 अगस्त वाले विकेंड से एक हफ्ता पहले 15 अगस्त दो हजार तेरह को रिलीज हुई थी अक्षे कुमार की फिल्म वंस अपॉन एटाइम इन मुंबाई दुबारा इस फ हफ्ते बाद रिलीज हुई अक्षे की फिल्म वंस अपॉन डॉलर टाइम की बिजनेस को भी बूरी तरह प्रभावित किया शारुख ने अपनी फिल्म की स्क्रीन्स भी बढ़वाली जिससे अक्षे की फिल्म को काफी नुकसान हुआ और फिल्म फ्लॉप हो गई लेकिन अ अक्षे की फिल्म ने शारुख के अर्मानों पर पानी फिर दिया शारुख की फिल्म अभी तक अपनी लागत वसूलने के लिए संघर्श कर रही है तो 22 करोड में तयार हुई टॉयलेट एक 100 करोड रुपे से ज्यादा की कमाई कर चुकी है यानि इस बार अक्षे हिट हो हैं और शाहरोख खान फ्लॉप कहा जा सकता है कि वक्त सबसे बड़ा डायरेक्टर होता है जो कब स्कृट में किसी के लिए काम्याभी लिखेगा और किसी के लिए असपलता इसे समझना बड़ा मुश्किल है कहते हैं कि वक्त बदलते देर नहीं लगटी फिल्मों की दुन मुम्बईल दोबारा इस फिल्म की प्रोड्यूसर थी एकता कपूर एकता ने शाहरोख की फिल्म के साथ टक्राव टालने के लिए शाहरोख से बात की थी लेकिन शाहरोख नहीं माने शारोख की चन्नाई एक्सप्रेस को जबरदस्ट ओपनिंग मिली और फिल्म ने एक हफ साल बाद वक्त बदल चुका है शाहरोग की फिल्म जब हैरी मेट से जल अक्षे कुमार की फिल्म टॉयलेट एक प्रेम का था से पहले रिलीज हुई पहले ही हफते में कमाई के मामले में शाहरोग की फिल्म बॉक्स ओफिस पर धाराशाई हो गई फिल्म को 15 अगस्त वाले व कहा जा सकता है कि वक्त सबसे बड़ा डायरेक्टर होता है जो कब स्क्रिट में किसी के लिए काम्याबी लिखेगा और किसी के लिए असपलता इसे समझना बड़ा मुश्किल है